आस्था और विश्वास की अनोखी मिसाल अपने उत्तराखंड में।
धैणा हुइया खोली का गणेशा, धैणा हुइया भूमि का भूमियाल।
कभी धूप कभी छाँव की तरह बदलता यहाँ का मौसम और भरी बारिश के बीच आज हम जा रहे हैं अपने गांव में, जहां पर सभी देवी देवताओं का पूजन आज निश्चित हुआ है। तो उत्तराखंड की देवभूमि से आप सभी का स्वागत है और आज आपके सामने लेकर आए हैं एक नया व्लॉग, जिसमें हम अपने देवी देवताओं का पूजन कर रहे हैं। तो दोस्तों, आज का ट्रैक कुछ इस तरह से है कि दीवा माँ का मंदिर घने जंगल में है और एक भोग प्रसाद लेकर हम दीवा माँ के मंदिर में जाएंगे और वहाँ भोग प्रसादी चढ़ाएंगे। आपको तो पता ही है कि उत्तराखंड के जंगलों में आजकल जंगली जानवरों का कितना खौफ है।
तो दर्शकों, आज शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो चाचा जी ने सुंदर गर्मा गर्म यहाँ पे जो पकवान है वो बना लिए हैं। ये पूजा में चढ़ेंगे और इनको पहाड़ी भाषा में स्वाले कहते हैं। ये आटे और गुड़ और घी से के साथ गूंथ कर और फिर इनको तल के बनाया जाता है, जो कि मीठे होते हैं और बहुत टेस्टी होते हैं। अगर आपने कभी इनको चखा है तो आप जानते होंगे कि ये किस तरह के होते हैं। तो ये यहाँ पे भोग बनाया जाता है। दर्शकों, जब भी भूमि देवता का पूजन किया जाता है तो पहले पूरे, पहले दिन पूरे गांव को सूचित कर दिया जाता है।
तो अगली सुबह लोग अपने घर से आटा, चावल और दूध, घी, गुड़ आदि लेकर आकर सब एक सामने एकत्रित करते हैं और इसका भोग प्रसादी बनता है। फिर इसको ऊपर ले जा कर के पूजा जाता है, जहां माई का पूजन कर रहे हैं, जो एक छोटी ब्रांच है दीवा की। तो यहाँ पे हम वहाँ पे भी इनका भोग चढ़ाएंगे। किसी ज़माने में तेल नहीं होता था, रुई नहीं होती थी, तो यहाँ पे लकड़ियों की जो चीड़ की लकड़ी से यहाँ पे अग्नि प्रज्वलित करके रखा जाता था। तो उसी परंपरा में हम इसको आज भी निर्वहन कर रहे हैं। यहाँ पे जो खीर प्रसादी है वो यहीं तक रहेगा, जो यहाँ की जो कंडी है वो यहीं पे बढ़ जाएगी। पहले माई को भोग लगाया जाता है, उसके बाद सभी बच्चों को खीर परोसी जाती है। खीर गाय के दूध की बनी होती है।
आगे का ट्रैक जो होने वाला है, दीबा माँ का मंदिर ऊँची पहाड़ी पर है, जो कि घने जंगल से होकर यहाँ का रास्ता गुजरता है। तो हम इस घने जंगल में होकर के ऊपर चढ़ रहे हैं। लगभग लगभग यहाँ पे पाँच किलोमीटर की चढ़ाई यहाँ पे हम चढ़ चुके हैं। तो नग अगली जो ब्रांच है दीवा माँ की, वो हमें मिल चुकी है यहाँ पे। और यहाँ पे थोड़ा बहुत साफ़ सफ़ाई हमने की और इसके बाद यहाँ पर भी जो एक परंपरा है उसका भी निर्वहन किया।
भाई कुछ बोलना नहीं चाहोगे?
और यहाँ पर भी दीवा माँ की जो छोटी ब्रांच है, वहाँ पर भी भोग प्रसादी, खीर यहाँ पे। और वही चीड़ की लकड़ियों के जो छिल्ले हैं, उनकी एक अग्नि के रूप में वहाँ पर, एक दीपक के रूप में उनको जलाकर वहाँ पर भी रोट और पुए जो बने होते हैं, उनको यहाँ पे चढ़ाया जाता है। और इसका भी वही विधान है कि ये सब यहाँ के क्षेत्र के लिए और यहाँ पर किसी प्रकार का संकट पैदा न हो, इसलिए इन स्थानीय देवताओं का पूजन अनिवार्य रहता है और यह हर साल ही में हर साल ही मनाया जाता है।
ता पूजन के रूप।
तो यहाँ पर भी पूजा हमने संपन्न कर ली है कि यहाँ से कुछ जो अन्य हमारे साथ हैं उनको भी यहाँ से यहाँ का प्रसाद देकर विदा कर दिया जाएगा, क्योंकि ये भी एक सिस्टम है जो नीचे वाली ब्रांच में है वो उनको वहीं प्रसाद देकर वितरण, जो यहाँ तक आए हैं उनको यहीं से प्रसाद देकर वापस भेजा जाता है।
जंगली पत्तल है।
और यहाँ से कुछ प्रसादी गाँव के लिए भेजी जाती है जो सारे गाँव में प्रसाद के रूप में दिया जाता है। तो सभी बच्चे यहाँ पे पहुँचते हैं और पत्तों में हरे हरे पत्तों में इस से बनी खीर का लुत्फ़ उठाते हैं और इस परंपरा का इसी तरह से पहले के लोगों ने भी निर्वहन किया, अब के लोग भी इसी तरह निर्वहन कर रहे हैं।
एकदम बेर पत्री वाला पान खाना जी।
तो हमारा इस वीडियो के माध्यम से यही संदेश है कि आप इस तरह से परंपराओं को निर्वहन करते हुए अपनी जो पैतृक निवास है देवभूमि उत्तराखंड में इन परंपराओं को जारी रखेंगे।
अरे कली।
और आगे का रास्ता कुछ जंगल से होकर जाएगा और ऊँची पहाड़ी पर दीवा माँ का मंदिर है। अब दीवा माँ का मंदिर भी बड़ा बन गया है और अभी हाल ही में इसका नवीनीकरण हुआ है। तो अब यहाँ पर भी भोग प्रसाद हम चढ़ाएँगे। जितना भी प्रसाद होता है वह सभी जो भी जंगल में गए होते हैं, गाय चराने वाले, घास लेने वाले, उनको वितरित किया जाता है। दीवा माँ हमारे गाँव की घसीर दीवा के रूप में भी प्रसिद्ध है। तो एक समय की बात है जब बहुत पहले का वक्त था, तब माना जाता है कि यहाँ से कुछ संकट आने पर दीवा माँ गाँव वालों को आवाज़ देती थी और उन्हें सतर्क करती थी। तो ऐसी मान्यता है, तो इस मान्यता का हम दिल से स्वागत करते हैं, सम्मान करते हैं और इस परंपरा में अपने जो क्षेत्रीय देवता हैं, देवी देवता हैं, देवा माँ हैं, उनका हर साल इस तरह से पूजन करते रहते हैं। तो आप भी अगर कहीं अपने पैतृक निवास से जुड़े हुए हैं तो ज़रूर ऐसे अवसरों पर अपने जो क्षेत्रीय देवता हैं उनके पूजन में सम्मिलित हों। वो भी जब ज़्यादा लोग रहेंगे तो कहीं ना कहीं वह भी एक आकर्षण का विषय रहेगा और इसको हम भव्य रूप से और बड़े स्तर पर इसको कर सकते हैं, क्योंकि यह हमारा वार्षिक उत्सव की तरह होता है, जिसमें प्रत्येक साल हम देवा माँ के जिन मंदिर में जाकर रोट और भेंट लगाई जाती है। तो माता दीवा रानी सभी दर्शकों को और समस्त जो भी यहाँ के गांववासी हैं उनको ढेर सारा आशीर्वाद दीवा माँ की ओर से। ऊपर जो बड़ी दीवा का मंदिर है, खाटली की दीवा है, उसी की सभी ब्रांचें हैं, वो सब बड़े स्तर पे है। और उसी में रसुलान दीवा और जो धुमाकोट की दीवा है, ये सबसे बड़ी बड़ी ब्रांचें हैं दीवा माँ के। और इस प्रत्येक गांव में एक एक दीवा का मंदिर जरूर है। आदिशक्ति परा जगदम्बा का ही स्वरूप दीवा माँ है। और समय समय पर जिस तरह से देवताओं ने अपने अनेक अवतारों में आकर इस इस क्षेत्र की, उत्तराखंड की रक्षा की है, तो उन्हीं मान्यताओं के आधार पर देवी का स्वरूप जो है यहाँ पर इस तरह से है कि कुछ खीर प्रसादी का भोग लगाया जाता है। और जो धुमाकोट वाली बड़ी दीवा है वह जो है लाल रंग में है और बड़ी ऊंची चोटियों में उसका मंदिर है। और वहीं जो रसुलान दीवा है वो सफ़ेद रंग की है, वहाँ पर सफ़ेद वस्त्र आदि चढ़ाया जाता है। वहाँ दीवा माँ सफ़ेद रूप में है, श्वेत वर्ण की है। और जो धुमाकोट वाली दीवा है वह है रक्त वर्ण की है। और इस तरह से आज के ब्लॉग में हमने किया दीवा माँ का पूजन। तो आप सभी दर्शकों को भी दीवा माँ की ओर से बहुत बहुत आशीष। इसी के साथ आज की वीडियो में इतना ही। पुनः आपको एक नई जानकारी और नए विषय के लिए हम पुनः एक नया ब्लॉग आप सामने लेकर आएंगे। तब तक आप बने रहिए हमारे साथ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो कृपया subscribe जरूर कर लें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाला हर एक नया वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। जय दीवा माता, जय उत्तराखंड।